uttar pradesh में अवैध मदरसों के मामले में SIT ने अपनी पूरी रिपोर्ट सरकार को सौंप दी है। सूत्रों के मुताबिक इस रिपोर्ट में करीब तेरह हजार अवैध मदरसों को बंद करने की सिफारिश की गई है। SIT की जांच और सिफारिश के बाद हजारों की संख्या में इन अवैध मदरसों पर कार्रवाई के लिए madrasa board तैयारी कर रहा है। SIT की जांच में जिन मदरसों को बंद करने की सिफारिश की गई है उनमें से अधिकतर भारत नेपाल की सीमा पर है। रिपोर्ट में इस बात की भी जानकारी दी गई है कि ज्यादातर मदरसों का निर्माण पिछले बीस सालों में खाड़ी देशों से मिली फंडिंग के जरिए कराया गया है। सूत्रों के मुताबिक SIT ने अपनी रिपोर्ट में कई और चौंकाने वाले खुलासे भी किए हैं। जिन तेरह हजार मदरसों को बंद करने की सिफारिश की गई उनमें से अधिकतर नेपाल की सीमा से सटे महाराजगंज, श्रावस्ती और बहराइच समेत सात जिलों में हैं। हर एक सीमावर्ती जिले में ऐसे मदरसों की संख्या पाँच सौ से ज्यादा है। खास बात यह है कि SIT की टीम ने जब इन मदरसों के संचालकों से उनके आय और व्यय की जानकारी मांगी तो कोई भी संतोषजनक जवाब नहीं मिला। ऐसे में आशंका जताई गई कि टेरर फंडिंग के लिए इस्तेमाल की जाने वाली रकम को हवाला के जरिए खाड़ी देशों से यहां भेजा गया है। अवैध madrasa संचालकों ने इस बात को भी माना कि चंदे की रकम से ही मदरसों का निर्माण डोनेशन के जरिए कराया गया। हालांकि डोनेशन किसने दी और ये कहां से आई, इस बारे में कोई जवाब वो नहीं दे पाए। जांच में यह भी सामने आया कि गैर कानूनी तरीके से बने इन मदरसों में बच्चों का शारीरिक शोषण होता है। पहले भी ऐसे तमाम प्रकरण सामने आ चुके हैं। इन मदरसों की मान्यता भी नहीं है। वहीं सर्टिफिकेट मान्य नहीं होने की वजह से यहां से शिक्षा प्राप्त करने वाले कई छात्रों को नौकरी भी नहीं मिल पाती है। जांच में कुल तेईस हजार मदरसों में से पाँच हजार के पास अस्थायी मान्यता का पता चला है। कुछ तो बीते करीब पच्चीस वर्षों से मान्यता के मानक पूरे नहीं कर पाए हैं। शिक्षा का अधिकार व धार्मिक शिक्षा का प्रचार प्रसार करने के नाम पर चल रहे तमाम मदरसों में मान्यता का नवीनीकरण कराना भी जरूरी नहीं समझा है और इसे धड़ल्ले से संचालित भी कर रहे हैं। करीब पाँच हजार में फिलहाल कोई गड़बड़ी सामने नहीं भी आई है। बता दें कि SIT की जांच में सीमावर्ती इलाकों के अस्सी मदरसों को विदेश से करीब सौ करोड़ की फंडिंग होने की बात की पिछले दिनों पुष्टि हुई थी। राज्य सरकार ने इसे गंभीरता से लेते हुए सारे मदरसों की गहनता से जांच कराने का SIT को आदेश दिया था। इससे पहले योगी सरकार ने पिछले दिनों प्रदेश में चल रहे मदरसों का सर्वे कराया था। सर्वे में सामने आया कि प्रदेश में सोलह हजार के आसपास मान्यता प्राप्त मदरसे हैं, जबकि करीब साढ़े आठ हजार गैर मान्यता प्राप्त मदरसे भी चल रहे हैं। उसके बाद आरोप लगा कि इन मदरसों को विदेशों से फंडिंग मिल रही है और जिसका ये गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। इसी मामले की जांच के लिए एसआई टीम का गठन किया गया था, जिसकी रिपोर्ट अब सामने आई है। एन बी टी ऑनलाइन की रिपोर्ट।